नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं CineMahaul. आज शेरनी का रिव्यू। शेरनी अमित मासुरकर की फिल्म है और यह प्राइम वीडियो, अमेज़ॉन का प्राइम वीडियो, उस पर स्ट्रीम हो रही है। इसके निर्माताओं में टी सीरीज़, विक्रम मल्होत्रा और अमित मासुरकर भी हैं। आज सबसे पहले यह आपसे आग्रह रहेगा कि अभी तक अगर आपने CineMahaul को सब्सक्राइब नहीं किया है, यानी मेरे हम सफ़र नहीं बने हैं, तो सब्सक्राइब कर मेरे साथ चलें, मेरे साथ रहें। घंटे भी बजा दें ताकि जैसे ही मैं नया वीडियो अपलोड करूं इसकी जानकारी आपको मिल जाए। और फिर वही पुराना आग्रह कि Buy Me A Coffee link पर नीचे जाएं और मेरे लिए कॉफ़ी खरीदें, मेरे साथ रहें। SHERNI VidyaBalan की फिल्म है। विद्या बालन इस उम्र में मुख्य नायिका के तौर पर आ रही हैं और ज़्यादातर उनकी फिल्में उन्हीं पर केंद्रित रहती हैं। वह किसी हीरो के साथ नायिका बनकर नहीं आ रही हैं। यह एक अलग किस्म की बात हुई है जो अपने आप में दूसरी अभिनेत्रियों के लिए अनुकरणीय है और निर्माता निर्देशकों के लिए संकेत है कि अगर सक्षम अभिनेत्री है, दक्ष अभिनेत्री है, पॉपुलर अभिनेत्री है, तो उसके लिए भूमिकाएं लिखी जाएं। निश्चित ही शेरनी ऑथर बैक रोल है और विद्या बालन ने पूरी कोशिश की है कि अमित मासुरकर की जो सोच है, उनकी जो कल्पना है पूरी फिल्म को लेकर के, जो बात वे कहना चाह रहे हैं, उसको बखूबी अभिव्यक्त करें पर्दे पर। अमित मासुरकर की पिछली फिल्म न्यूटन आपको याद होगी। न्यूटन का नायक एक दलित था और शेरनी की नायिका एक स्त्री है। मुझे लगता है एक अंतर्धारा है दोनों फिल्मों में, वह यह है कि अमित मासुरकर वंचितों की कहानी कहना चाहते हैं। सामाजिक दृष्टि से जिन्हें वंचित रखा गया है, जिन्हें हाशिए पर रखा गया है, जिन्हें मुख्य धारा में नहीं आने दिया गया है, उन्हें लेकर अमित मासुरकर मुख्य धारा में आते हैं और उसकी इयत्ता के साथ आते हैं, उसकी पहचान, उसके आइडेंटिटी के साथ आते हैं। ये पात्र निश्चयन करते हैं, एसर्शन करते हैं, एसर्ट करते हैं खुद को और अपनी बात कहते हैं। ये सामाजिक और उसके पीछे के राजनीतिक दबाव से न झुकते हैं न रुकते हैं, ये आगे बढ़ते हैं। अमित मासुरकर की ये खास खूबी है और इसके लिए उन्हें अलग से बधाई, क्योंकि हिंदी सिनेमा की जो पॉपुलर छवि या पॉपुलर या पॉपुलर समाज बन गया है सिनेमा के अंदर, उस समाज में भी वंचितों के लिए स्थान नहीं है। आप याद करें कितनी फिल्में आपने पिछले दिनों में देखी हैं या पिछले दशकों में देखी हैं जिनके नायक दलित हों या जो सचमुच नायिका प्रधान फिल्में हों, और यह फिल्म इसी बात को आगे बढ़ाती है। अब आते हैं शेरनी फिल्म पर। शेरनी फिल्म की कुछ खूबियां हैं, जैसे कि अमित मासुरकर ने जिस डिटेल में पूरी कहानी को प्रस्तुत किया है। अमित मासुरकर ने आस्था टिकू और यशस्वी मिश्रा के साथ मिलकर इस फिल्म की कथा, पटकथा और संवाद तैयार किए हैं। इन तीनों ने मिलकर जो कहानी बुनी है वह आदिवासी समाज और जंगल के रिश्तों को भी लेकर चलती है। कहानी शेरनी की है। उस रिश्ते के डिटेल में हालांकि नहीं जा पाए हैं अमित मासुरकर। मुझे अपेक्षा थी कि उस रिश्ते, उस परस्पर निर्भरता जो संवादों में आता है, उस परस्पर निर्भरता को दृश्यों में भी हम देख पाते। थोड़ी गहराई से, थोड़े विस्तार से उसकी थोड़ी कमी रह गई। लेकिन इस पृष्ठभूमि में एक अलग शेरनी की कहानी है। यह शेरनी है विद्या, जो फिल्म की नायिका भी है, फिल्म की कलाकार भी है। वह फॉरेस्ट ऑफिसर हैं। आमतौर पर इस नौकरी में महिलाएं नहीं जाती हैं क्योंकि उन्हें जंगलों में रहना पड़ता है, परिवार से दूर रहना पड़ता है, उनकी नौकरी में दिन और रात का ख्याल नहीं रहता है। माना यह जाता है कि अमूमन औरतें, स्त्रियां इस तरीके के जॉब के लिए सही नहीं होती हैं क्योंकि उनकी पारिवारिक जिम्मेदारियां कुछ ज़्यादा होती हैं। यहाँ विद्या का पति उसके प्रति एक अलग दृष्टिकोण रखता है। वह चाहता है कि वह अपनी नौकरी कंटिन्यू करे, उसमें रहे, और वह सपोर्ट करता है, निरंतर बातें करता है, हमदर्दी रखता है। शेरनी यानी कि विद्या जैसे ही पर्दे पर आती है, स्पष्ट हो जाता है कि उसका अपने माहौल में स्वागत नहीं है।
चारों तरफ से पुरुषों का एक जाल बिछा हुआ है, उस जाल में आ गई इस स्त्री को वे प्रथम प्रतिक्रिया में स्वीकार नहीं कर पाते हैं और यह विभिन्न किरदारों के जरिए जाहिर होता है। ऑफिस में, बाहर, जंगल में, अपने से नीचे के अधिकारियों के साथ, अपने से ऊपर के अधिकारियों के साथ ये बातें उभर कर आती हैं। हम देखते हैं कि पितृसत्तात्मक समाज में कैसे स्त्रियों को संविधान प्रदत्त समानता के अधिकार के तहत नौकरी तो मिल जाती है, लेकिन उनके प्रति उनके सहकर्मियों का दृष्टिकोण और रवैया वही पुराना बना रहता है। यहाँ भी यही बात होती है। हालांकि न तो संवादों में और न कहीं ऐसा आया है कि स्त्री पुरुष भेद पर कोई विमर्श हो रहा हो, लेकिन फिल्म के दृश्यों से, फिल्म के संवादों से यह स्पष्ट होता चला जाता है। अमित मासुरकर को इसके लिए बधाई। कहानी छोटी सी है कि एक जंगल में एक शेरनी आदमखोर हो गई है। फॉरेस्ट ऑफिसर चाहती है कि उस शेरनी को आबादी से निकालकर आबादी से दूर जंगल की तरफ भेजा जाए ताकि वह मवेशियों का और वहाँ के लोगों का शिकार न करें अपनी भूख के लिए। यह भी बात आती कि कैसे जंगलों के कटने से, शहरीकरण से या औद्योगिकरण से जंगल के जानवरों की स्थिति मुश्किल हुई है और आदिवासियों का जीवन भी मुश्किल हुआ है, क्योंकि अब तो उनके पास न मवेशियों के चारे के लिए ज़मीनें हैं और न वे जंगल में जा सकते हैं। इन सारी दुविधाओं में हम जीके और पीके की राजनीति देखते हैं। बहुत अच्छा नाम चुना है अमित ने, जीके एंड पीके। कोई भी डीके, बीके, सीके कुछ भी हो सकते थे। कहने का मतलब ये एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, जीके और पीके। एक सत्ता में है और एक सत्ता के बाहर हो चुका है और ये दोनों का संघर्ष है कि फिर से सत्ता में हम आ जाएं। चुनाव आसन्न है और उसके पीछे एक अलग राजनीति चल रही है। कई सारी उपकथाएं अमित मासुरकर ने फिल्म में जोड़ी हैं। एक कथा ये भी है कि शेर का शिकार कर लेना उससे बचाव का सबसे आसान तरीका है। और यहाँ भी एक पिंटू साहब शरद सक्सेना के रूप में हमें दिखाई पड़ते हैं, जो इस बात के लिए जोर डालते हैं कि इन आदमखोरों को मारना, यहाँ तक कि जब उसके शावक बच जाते हैं तो भी उनका कहना है कि एक आदमखोर शेरनी के बच्चे भी आदमखोर होंगे। ये सोचिए कितनी पुरानी सोच है और इसको भी ये फिल्म उभार के लाती है। विद्या अपने हिसाब से अपना संघर्ष करती हैं, जो उनके आदर्श हैं वे भी टूटते हैं। उसे पता चलता है कि इस तंत्र से जूझना, इस पर विजय पाना बहुत मुश्किल काम है। शेरनी हमारी जो मानव के रूप में है वह गुर्राती रहती है। उसका गुर्राना शब्दों में नहीं होता है, उसकी प्रतिक्रियाओं में होता है, उसके कार्यों में होता है। यह फिल्म बहुत सूक्ष्म तरीके से बहुत सारी बातें कह जाती है। हिंदी सिनेमा के आम दर्शकों को यह लग सकता है कि फिल्म थोड़ी ढीली चल रही है, धीमी चल रही है, थोड़ी शिथिल है, एक्शन बहुत तेज़ी से नहीं हो रहे हैं, घटनाएं बहुत तेज़ी से नहीं घट रही हैं। फिल्म में घटनाएं हैं लेकिन उन सब के पीछे एक तर्क है, अतार्किक घटनाएं नहीं। और ख़ास करके जब वो गीत आता है बंदर बांट वाला, वह तो समाज की विडंबना को जाहिर कर देता है, विरोधाभास को जाहिर कर देता है। मैं इस फिल्म के कलाकारों को भी धन्यवाद दूंगा। कलाकारों में शरद सक्सेना, बृजेंद्र काला, नीरज काबी, बालेंद्र सिंह और कई सारे कलाकार हैं जो बहुत मुखर नहीं हैं लेकिन अपनी भूमिकाओं को सही तरीके से निभाते हैं। मुझे बृजेंद्र काला के गठन में थोड़ी सी दिक्कत लगी है और दूसरे बृजेंद्र काला जिस तरीके से जिस अपने मैनरिज्म को अब दोहराने तिहराने लगे हैं वह थोड़ा सा असंतुष्ट करता है। और विद्या के किरदार में और ऊर्जा हो सकती थी ऐसा लग रहा है। हालांकि उसे अंडर प्ले किया है विद्या बालन ने, जो अपने आप में एक शैली हो सकती है। मैं इस फिल्म को साढ़े तीन स्टार देना चाहूँगा। शुक्रिया, मेहरबानी, धन्यवाद।